हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Ace Moms में, जहां हम आपको देते हैं बच्चों और महिलाओं से जुड़ी हुई ढेर सारी ज़रूरी जानकारियां। बच्चे का अक्सर गुमसुम रहना, किसी से बात ना करना, अकेले बैठ के रोना, चिड़चिड़ापन, पैनिक अटैक आना, रात भर ना सोना, खाना ना खाना, किसी काम में मन ना लगाना, पढ़ाई पर फोकस ना कर पाना, छोटी-छोटी बातों पर रो देना, बहुत गुस्सा करना, ये सारे लक्षण BACCHON MEIN DEPRESSION की तरफ इशारा करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको इस तरह के लक्षण या ऐसी गुमसुम रहने वाली सिचुएशंस अपने बच्चे में दिख रही हैं तो गलती से भी इन चीज़ों को नज़रअंदाज ना करें। बड़ों में डिप्रेशन तो बहुत लोगों ने देखा और सुना होगा और बहुत लोग इसका शिकार भी हो जाते हैं, पर बच्चों में भी डिप्रेशन अब एक आम बात बन चुकी है और कई बार पेरेंट्स को पता भी नहीं चल पाता कि आखिर बच्चे के साथ दिक्कत क्या है। इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं ये टॉपिक आप सबसे डिस्कस करूंगी ताकि ऐसा कुछ आपके बच्चे के साथ ना हो और अगर इस तरीके की कोई भी सिम्टम्स आपको अपने बच्चे में दिख रहे हैं तो आप उसे समय से कंट्रोल कर सकें। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर ये वीडियो से आपको कोई भी हेल्प मिले तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक, BACCHON MEIN DEPRESSION KE LAKSHAN, KAARAN AUR USE कंट्रोल करने के कुछ tips. तो सबसे पहले जानते हैं कि BACCHON MEIN DEPRESSION के लक्षण क्या होते हैं। आपने कई बार देखा होगा कि छोटे-छोटे बच्चे अक्सर काफ़ी अग्रेसिव हो जाते हैं, छोटी-छोटी बातों पर रोने लगते हैं, अकेले बैठे रहते हैं, किसी से बात नहीं करते, ना खेलने में मन लगाते हैं और ना ही पढ़ाई में फोकस कर पाते हैं। भूख या तो बहुत ज़्यादा लगती है या बिल्कुल ही कम हो जाती है, थके थके रहते हैं, बीमार रहते हैं, कभी पेट दर्द, कभी सिर दर्द, यहाँ तक कि सुसाइड करने तक की भी कोशिश करते हैं। मतलब इतने छोटे बच्चे को कैसे ये सब हो सकता है, कैसे वो खुद की लाइफ को ख़त्म करने की सोच सकता है, आखिर वजह क्या है? तो आइए जानते हैं कि BACCHON MEIN DEPRESSION क्यों होता है। पहला कारण हो सकता है लैक ऑफ pregnancy केयर। आप सभी जानते हैं कि pregnancy में अगर हम लापरवाही करते हैं तो उसका असर कहीं ना कहीं बच्चे पर पड़ता ही है। अगर आपकी pregnancy में आपने काफ़ी स्ट्रेस लिया होगा उस वक्त, या आप भी डिप्रेशन में रही होंगी, तो बच्चे पर इसका असर पड़ता है और आगे जाकर उसके डिप्रेशन के चांसेस भी होते हैं। इसलिए हर महिला को ये समझना ज़रूरी है कि pregnancy में जितना हो सके खुश रहें। जितने मेल व्यूअर्स हैं वो भी अपनी वाइफ को जितना हो सके खुश रखें ताकि इस तरह की किसी भी समस्या का आपको सामना ही ना करना पड़े। दूसरा कारण हो सकता है फैमिली हिस्ट्री। अगर बच्चे के माता-पिता को कभी डिप्रेशन की शिकायत रही है तो भी बच्चे को डिप्रेशन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तीसरा कारण हो सकता है फिजिकल हेल्थ। कभी-कभी बच्चे के लंबे समय तक बीमार रहने से भी इसका असर उनके मानसिक स्थिति पर पड़ता है, या फिर अगर उसे ऐसी जगह चोट लगी है जिसमें वो लंबे समय से बेड रेस्ट पर हो। इसलिए अगर कभी बच्चा लंबे समय से बीमार चल रहा है तो उसे एक अच्छी और हेल्दी डाइट दीजिए, उसे ये फील कराइए कि वो बीमार नहीं है ताकि किसी भी तरीके की बीमारी का असर उसके दिमाग पर ना हो।
चौथा है लाइफ इवेंट्स। कई बार बच्चे के साथ कुछ ऐसी ट्रेजेडी हो जाती है जिससे वो सदमे में चले जाते हैं, जैसे कि किसी तरीके का एक्सीडेंट या किसी फैमिली मेंबर की डेथ, या बच्चे के साथ किसी ने कुछ गलत किया हो और बच्चा आपको बता ना पा रहा हो और उसकी वजह से उसके दिमाग पर बुरा असर पड़ रहा हो। ऐसे में बच्चे बहुत गुमसुम हो जाते हैं, तो आप बच्चे से बात करिए, उसे कंफर्टेबल फील कराइए ताकि वो आपसे अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सके। पांचवा है चेंजेस इन लाइफस्टाइल। कई बार ऐसा होता है कि आपको अपना शहर बदलना पड़ता है, दूसरी जगह शिफ्ट होना पड़ता है और बच्चों के लिए नए माहौल में एडजस्ट करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, खास कर कि वो बच्चे जिनके घर पर और स्कूल में ढेर सारे फ्रेंड्स हो और उन्हें सब छोड़कर नई जगह जाना पड़े। नए स्कूल में एडजस्ट होना भी आसान नहीं है, तो ये भी एक वजह हो सकती है उनके डिप्रेशन की। तो ये होते हैं बेसिक रीजंस जो बच्चों में डिप्रेशन के कारण बनते हैं। लेकिन समय रहते इसे समझ लेना और कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपको लगता है कि बच्चा ज़्यादा परेशान है तो उसे किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाइए ताकि उसकी मेंटल हेल्थ अफेक्ट ना हो। इसके अलावा छोटी-मोटी परेशानी को आप घर में भी केयर करके ठीक कर सकते हैं और बच्चों को अच्छा फील करा सकते हैं और उन्हें रिकवर कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि हम घर में क्या-क्या कर सकते हैं। हमारी पहली टिप है योगा एंड मेडिटेशन। मैं हमेशा कहती हूँ कि योगा और मेडिटेशन दोनों ही हमारे मन और दिमाग को शांत रखते हैं और एक पॉजिटिव फीलिंग भी जनरेट करते हैं। इसलिए बच्चे को रोज़ भले ही आधा घंटा सही योगा ज़रूर कराइए, खासकर वो आसन जो दिमाग को शांत करते हैं, जैसे कि बाल आसन। ये बच्चों की डिप्रेशन और एंजाइटी को फाइट करने के लिए बहुत असरदार है। हमारी दूसरी टिप है हेल्दी डाइट। अगर हम खाने पीने की बात करें तो हम क्या खाते पीते हैं इसका असर हमारे शरीर के साथ साथ दिमाग पर भी पड़ता है। कुछ बच्चे डिप्रेशन में ज़्यादा खाते हैं तो कुछ की भूख ही मर जाती है, लेकिन इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि वो जो भी खाएं वो पोषण तत्वों से भरा हो और उनमें ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट्स हो। एंटीऑक्सीडेंट्स हमारे शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का काम करते हैं और हमारी बॉडी में एक हैप्पी हार्मोन डेवलप करते हैं, जिससे हमारा दिमाग भी शांत रहता है और हम खुश भी रहते हैं। इसलिए बच्चे को हरी पत्तेदार सब्जियां, फल, ड्राई फ्रूट्स और साथ ही नारियल पानी भी ज़रूर पिलाएं। डिप्रेशन में शरीर काफ़ी थका हुआ और बीमार फील करता है और एक कंप्लीट हेल्दी डाइट हमें काफ़ी एनर्जी देती है। तीसरा है हाइड्रेशन। जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि पानी की कमी शरीर में बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, वरना ब्रेन में ऑक्सीजन का फ्लो कम हो जाता है। डिप्रेशन में वैसे भी बॉडी और दिमाग दोनों ही थका हुआ रहता है और पानी उसमें एनर्जी का काम करता है, इसलिए बच्चे को दिन भर में एक से डेढ़ लीटर पानी ज़रूर पिलाएं। दोस्तों, अभी मैंने पिछले ही टिप में बात करी कि बच्चे को हाइड्रेटेड रखना और उसको लिक्विड्स देना बहुत ज़रूरी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम उन्हें कोल्ड ड्रिंक, कॉफ़ी, चाय ये सब पिलाएं।
एक बात का खास ध्यान रखिए कि किसी भी तरीके के डब्बे बंद जूस, कोल्ड ड्रिंक्स या एनर्जी ड्रिंक्स बच्चे को ना दें और ना ही चाय कॉफ़ी, क्योंकि इन सब में कैफीन होता है जो बॉडी में वाटर रिटेंशन को कम कर देता है और बॉडी को डिहाइड्रेट करता है। चौथा टिप है add zinc in their diet. Zinc एक ऐसा पोषण तत्व है जो ब्रेन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। इससे डिप्रेशन और एंजाइटी की समस्या में काफी आराम मिलता है। इसलिए बच्चे की डाइट में एवोकाडो, पालक, कद्दू, छोले, बादाम, कद्दू के बीज ये सब भी शामिल करिए। अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है दोस्तों, फिजिकल एक्टिविटीज। आजकल ज़्यादातर बच्चे मोबाइल और टीवी में बिजी रहते हैं, जिसकी वजह से उनका ब्रेन प्रॉपर फंक्शन नहीं करता और कहीं ना कहीं दिमाग पर बुरा असर पड़ता है। लेकिन जब बच्चा डिप्रेशन में हो तो हमारा एक ही मकसद होना चाहिए कि इसके डिप्रेशन की वजह को ख़त्म करना है, और ये तभी पॉसिबल है जब उसका दिमाग शांत होगा और वो खुश रहेगा। इसलिए बच्चे के साथ खेलिए, अलग-अलग तरीके की एक्टिविटीज़ कीजिए, कुछ नहीं तो अपने काम में इन्वॉल्व करिए ताकि उसका मन लगा रहे। आप उसे बाहर घुमाने लेके जाइए, खासकर पार्क जैसी जगह जहां पेड़ पौधे और ताज़ी हवा हो। जितना वो खेलेंगे कूदेंगे उतना ही उनकी बॉडी और माइंड रिलैक्स होगी। और क्योंकि डिप्रेशन में नींद ना आने की समस्या भी होती है तो बच्चे जितना ज़्यादा खेलेंगे उतना ही थकेंगे और अच्छे से थकेंगे तो नींद भी अच्छी आएगी। तो कुछ इस तरीके के tips को हम फॉलो करके बच्चे की डिप्रेशन की समस्या को ख़त्म कर सकते हैं। काफ़ी पेरेंट्स को ये पता भी नहीं चल पाता कि उनका बच्चा डिप्रेशन में है, क्योंकि वो ये सोचते हैं कि अभी तो बच्चा बहुत छोटा है, इसे किस बात की टेंशन होगी या इसे क्यों किसी बात का फर्क पड़ेगा। पर ऐसा नहीं होता है। बच्चे बहुत सेंसिटिव होते हैं और उन्हें हर चीज़ से बहुत जल्दी फर्क पड़ता है। इसलिए अगर बच्चे में डिप्रेशन के लक्षण दिखें तो एक बार सोचिएगा ज़रूर कि आखिर वजह क्या है। कहीं आपके घर का माहौल तो ख़राब नहीं है, या क्योंकि कई बार घर की लड़ाइयाँ और प्रॉब्लम्स के चलते बच्चे में डिप्रेशन आ जाता है। और अगर आपको लगे कि बच्चा हर बात पर पैनिक होने लगा है, उसे अचानक से घबराहट और पसीना आने लगा है, गुस्सा इतना आता है कि चीज़ें फेंकने तोड़ने लगता है, तो बिना देर किए आप इस बारे में डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लीजिए ताकि सही समय रहते इसका इलाज हो सके। आप में से कई लोग ये सोचकर ऐसे में बच्चे को डॉक्टर के पास नहीं ले जाते कि मेरा बच्चा पागल थोड़ी है जो डॉक्टर को दिखाएं। डिप्रेशन कोई पागलपन नहीं होता दोस्तों, बल्कि एक प्रॉब्लम है जिसे बच्चा सफ़र कर रहा है और डॉक्टर इसे बेटर समझ पाएंगे, इसलिए डॉक्टर से कंसल्ट करना ज़रूरी हो जाता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारे इस वीडियो से हेल्प मिली हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। साथ ही अगर आपके कोई प्रश्न है इस वीडियो से रिलेटेड तो वो आप मुझसे कॉमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो आप मेरे Instagram पे मैसेज कर सकते हैं। Instagram का हैंडल मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपसे शेयर कर दूंगी। जल्द ही मिलेंगे हम अपने अगले और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपकी आज्ञा चाहूंगी। नमस्कार।